जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। सावन शिवरात्रि है और बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग भी बना हुआ है। दोस्तों, इस दिन अगर आप सच्चे भाव से, पवित्र मन से भगवान शंकर का पूजन करते हैं तो भगवान शंकर बहुत ही शीघ्र अपने भक्त से प्रसन्न हो जाते हैं, क्योंकि भगवान शंकर बहुत ही शीघ्र प्रसन्न होने वाले देव माने जाते हैं। अगर आप संतान की इच्छा रखते हैं, पुत्र की कामना रखते हैं, तो भगवान शंकर का पूजन अवश्य किया करें। दोस्तों, शिवरात्रि का दिन तो भगवान शंकर का विशेष दिन माना जाता है। अगर आप सच्चे मन से भगवान शंकर की प्रिय वस्तु से भगवान शंकर का पूजन करते हैं तो वो अति शीघ्र आपसे प्रसन्न हो जाते हैं। साथ ही दोस्तों, आज की वीडियो में हम भगवान शंकर को एक वस्तु ऐसी जो भगवान शंकर की सबसे अधिक प्रिय मानी जाती है, अगर वो भगवान शंकर को अर्पित की जाए तो शीघ्र ही आपकी मनोकामना पूरी होगी, शीघ्र ही आपके घर में बच्चे की किलकारी अवश्य गूंजेगी। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, शिवरात्रि के दिन भगवान शंकर की पूजा का महत्व रात्रि के समय माना जाता है, इसीलिए आप पाँच से दस बजे के बीच में भगवान शंकर का पूजन अवश्य करें। इसीलिए शिवरात्रि कहा जाता है, क्योंकि रात्रि के समय के जो पूजा की जाती है उसका विशेष महत्व माना जाता है। उस समय पर अगर पूजा की जाती है तो भगवान शंकर बहुत ही शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, शिवरात्रि के दिन भगवान शंकर की पूजा का विशेष विधान माना जाता है, इसीलिए शिवरात्रि के दिन आप पूरी विधि विधान से भगवान शंकर का पूजन अवश्य करें। पंचामृत से स्नान अवश्य कराएं, चाहे शुद्ध जल में गंगा जल डालकर अवश्य ही शिवलिंग का अभिषेक करें। साथ ही भगवान शंकर की जो प्रिय वस्तु है, भांग, बेलपत्र, धतूरा, बेलफल, इन वस्तुओं को अवश्य चढ़ाएं। पंचामृत में अगर आप गाय के दूध का, घी का इस्तेमाल करें तो बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है, क्योंकि संतान की इच्छा रखते हैं तो गाय के दूध से ही भगवान शंकर का जलाभिषेक अवश्य करें। साथ ही दोस्तों, बेलपत्र भी अवश्य चढ़ाएं, चाहे आप सात चढ़ाएं, ग्यारह चढ़ाएं, उस पर ओम नमः शिवाय लिखें या फिर श्री राम लिखकर आप अवश्य ही चढ़ाएं। भगवान शंकर का अभिषेक करने के बाद उनको चंदन अवश्य लगाएं, अक्षत लगाएं, फूल माला ले गए हैं तो फूल माला चढ़ाएं और फल ले गए हैं तो फल अवश्य चढ़ाएं। दोस्तों, इस प्रकार जो भी आप पूजन सामग्री ले गए हैं उससे भगवान शंकर का पूजन अवश्य करें। और साथ ही दोस्तों, जो एक वस्तु हम चढ़ाने के लिए कह रहे हैं, दोस्तों भगवान शंकर का जो वादक होता है बहुत ही प्रिय माना जाता है, यानी डमरू। आपने देखा भी होगा कि भगवान शंकर के हाथ में हमेशा त्रिशूल और डमरू सदैव साथ रहता है। इसीलिए अगर शिवरात्रि के दिन अगर आप एक त्रिशूल और डमरू भगवान शंकर को अर्पित करें तो बहुत ही शीघ्र आपकी मनोकामना पूरी होती है। दोस्तों, अगर आप त्रिशूल ना ला पाएँ तो डमरू तो अवश्य ही शिवरात्रि के दिन भगवान शंकर को अवश्य अर्पित करें।
डमरू भगवान शंकर का प्रिय वादक माना जाता है कि जब भी डमरू की ध्वनि भगवान शंकर सुनते हैं तो बहुत ही आनंदित होते हैं और अपने भक्त की जो भी मनोकामना है वो शीघ्र पूरी करते हैं। दोस्तों, आपने देखा भी होगा कि गणेश जी भी हमेशा भगवान शंकर के डमरू को लेकर खेलते रहते हैं। इसीलिए दोस्तों, अगर आप शिवरात्रि के दिन अगर भगवान शंकर का प्रिय वादक यानी डमरू अगर भगवान शंकर को अर्पित करते हैं, भगवान शंकर और माता पार्वती के आशीर्वाद से शीघ्र ही आपके घर में भी बच्चे की किलकारियाँ अवश्य गूंजेगी। दोस्तों, बहुत से लोग शिवरात्रि के दिन अपने घर में भी पूजा करवाते हैं। आप अपने घर में भी भगवान शंकर को मतलब डमरू अर्पित कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, अगर आपने भगवान शंकर को डमरू अर्पित करा है तो उसके बाद अर्पित करने के बाद अगर उस डमरू को किसी भी बालक को यानी छोटे बालक को दिया जाए तो शीघ्र ही आपकी मनोकामना पूरी होती है। कहते हैं जब भी कोई बालक उस डमरू को बजाता है तो शीघ्र ही भगवान शंकर प्रसन्न होते हैं। कहते हैं जैसे ही अगर वो मतलब बच्चा डमरू से खेलता है या बजाता है तो घर में बच्चे की किलकारी अवश्य गूंजती है। तो दोस्तों, आप शिवरात्रि के दिन भगवान शंकर को डमरू अवश्य अर्पित करें और उनसे सच्चे मन से अपनी मनोकामना अवश्य बोलें, तो देखना शीघ्र ही आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। दोस्तों, अगर आपके घर में भी मतलब कोई छोटा बालक है तो आप अपने घर में ही किसी छोटे बच्चे को दे दें, या फिर आपके घर के आसपास अगर कोई छोटा बालक हो तो उसको दे दें। दोस्तों, अगर आप डमरू भी ना चढ़ा पाएँ तो अगर किसी और ने, जैसे शिवरात्रि के दिन बहुत से लोग देखिए डमरू चढ़ाते हैं, त्रिशूल चढ़ाते हैं, तो अगर आप प्रसादी के रूप में डमरू घर ले आते हैं और अपने घर में किसी भी बालक को दे देते हैं या किसी भी अपने रिश्तेदारी में भी अगर कोई छोटा बालक है तो उसको भी दे सकते हैं। दोस्तों, किसी भी बालक को अगर आप डमरू चढ़ा कर दे देते हैं तो शीघ्र ही आपकी मनोकामना पूरी होगी, आपके घर में भी बच्चे की किलकारियाँ अवश्य गूंजेगी। दोस्तों, शिवरात्रि का दिन बहुत ही पावन पवित्र माना जाता है। इस दिन अगर सच्चे मन से अगर आप कोई भी मनोकामना के लिए भगवान शंकर का पूजन करते हैं तो शीघ्र ही आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। दोस्तों, ये उपाय आप अवश्य ही करें, भगवान शंकर का पूजन अवश्य ही करें और आप अपनी मर्जी से कोई भी वस्तु चढ़ाएं, क्योंकि भगवान शंकर तो बहुत ही शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। वो तो आपके देखिए भाव को देखते हैं, आप क्या सामग्री चढ़ा रहे हैं उन चीज़ों को नहीं देखते, बल्कि आप किस भाव से उनको क्या अर्पित कर रहे हैं वो चीज़ देखते हैं। तो आप सच्चे मन से सच्चे भाव से कोई भी वस्तु अर्पित करें, भगवान शंकर उसी से प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें।